एकम नित्यं विमलमचलं सर्वधी साक्षिभूतं भावातीतं त्रिगुणरहितं सद्गुरुं तं नमामि। नित्यं शुद्धं निराभाष्यं निराकारं निरंजनं नित्यबोधं चिदानंदं घृणायाम परमेश्वरी। राधे राधे। Trinetra Bhagya में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आचार्य पुष्पेंद्र शास्त्री। आज हम बात करेंगे आपके जीवन में दो दोष ऐसे दोष हैं जिनसे आप लोगों को डराया जाता है, या आप लोग उन दोषों को देख करके अगर आपको मालूम चल जाए कि हमारे बेटे की या बेटी की कुंडली में यह दोष है तो आप परेशान हो जाते हैं। वो दोष कौन-कौन से हैं? जब हम विवाह की बात करते हैं, विवाह के समय जब कुंडली मिलान करते हैं या कुंडली मिलाने पर एक बनता है नाड़ी दोष और उससे पहले होता है एक मांगलिक दोष। ये दो दोष ऐसे हैं कि इनसे व्यक्ति डराता बहुत है, लेकिन क्या मांगलिक होना कोई दोष है? तो अगर jyotish के हिसाब से हम देखें तो मांगलिक कोई दोष नहीं होता, मांगलिक योग होता है। मांगलिक दोष नहीं होता, मांगलिक योग होता है। और मांगलिक जब आपके जीवन में कुंडली में मंगल दोष है, मांगलिक योग है, तो वो अच्छा है, बुरा नहीं होता। लेकिन हमारे मन में एक संशय रहता है कि मांगलिक की मांगलिक से ही विवाह क्यों, मांगलिक का नॉन मांगलिक से विवाह क्यों नहीं किया जाता, या नॉन मांगलिक का मांगलिक से विवाह क्यों नहीं किया जाता। तो इन सब बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। आप हमसे जुड़िए और देखिए आपके टीवी स्क्रीन पर जो नंबर चल रहे हैं, अगर आपकी कुंडली में भी अगर ये दोष लगते हैं या है तो आप हमारे इन नंबरों पे कॉल करके अपनी जानकारी ले सकते हैं। इसके साथ साथ जब हम देखते हैं कि अगर किसी की कुंडली में मांगलिक दोष है तो मैं आपको बताऊंगा, शुरू से बताऊंगा, आज मांगलिक दोष के ऊपर ही आपको बताऊंगा कि मांगलिक दोष क्या है, क्यों बनता है, कैसे बनता है और कारण क्या है और कितना लाभकारी है, कितना नुकसानदायक है। आज आप जुड़ेंगे तो आपका मंगल दोष के प्रति जितने भी मन में प्रश्न है वो सारे के सारे आज आप क्लियर कर सकते हैं। ये मांगलिक दोष है क्या, इसको दोष कहते क्यों हैं, योग क्यों नहीं कहते, जबकि ये मांगलिक योग है।
तो इन सब बातों पर देखिए, अगर हम कुंडली देखें तो मांगलिक दोष कभी भी एक कुंडली से नहीं देखा जाता, ध्यान रखना। मांगलिक दोष को देखने के लिए हमें लगन कुंडली, चंद्र कुंडली, सूर्य कुंडली और नवमांश, चारों कुंडलियों को आंकलन करना चाहिए। किस कुंडली से मांगलिक दोष बन रहा है, किस कुंडली से मांगलिक योग बन रहा है, किस कुंडली से खत्म हो रहा है, तो इन सब बातों पर आज हम बात करेंगे। तो हमें ये चार कुंडली अवश्य देखनी चाहिए। सूर्य कुंडली से मांगलिक है या नहीं, चंद्र कुंडली से मांगलिक है या नहीं, लगन कुंडली से मांगलिक है या नहीं, इन सब बातों का जब आपको मालूम चलेगा तो आप अपने आप में जान जाएंगे कि हम मांगलिक हैं या नहीं हैं। आजकल मैंने देखा है बहुत सारी कुंडलियां मेरे पास आती हैं और मैं देखता हूं, सुन करके बड़ा दुख भी होता है कि सिर्फ एक मंगल को देख करके मांगलिक बता दिया जाता है बच्चा। अब चाहे वो लड़का है या लड़की, जब वो मांगलिक बता दिया जाता है तो उनके माता-पिता को बड़ी चिंता होने लगती है, हमारा बच्चा तो मांगलिक है। लेकिन वो मंगल दोष खत्म होया हुआ पाया जाता है, लेकिन उसको हम लोग नहीं बता पाते। या फिर आपसे ये बात कहूं कि आजकल हर व्यक्ति ब्राह्मण बना बैठा है, पंडित बना बैठा है। अपने नेट पे, अपने फोन पे, लैपटॉप पे कुंडली खोली, उसमें लिखा गया मंगल दोष है, बता दिया मांगलिक है। मैं पंडितों की बात नहीं कर रहा हूं, जो और अदर है, सब पंडित बने बैठे, अपने घर में सब पंडित है, सब देख लेते हैं। नेट पे कुंडली, आजकल सॉफ्टवेयर का जमाना है, सॉफ्टवेयर पे कुंडली डाली, डेट ऑफ बर्थ डाली, समय डाला, कुंडली आ गई, उसमें दोष नीचे लिखा आ गया मांगलिक दोष है, आपने बता दिया मांगलिक है बच्चा। लेकिन आपने कभी देखा होगा कि जिस समय कुंडली का आंकलन करते हैं ब्राह्मण, आप शादी की कुंडली मिलान करने के लिए जाते हैं, एक मांगलिक होता है, एक नॉन मांगलिक होता है, तो उसके नीचे एक नेट पे, आप फोन पे या आप लैपटॉप पे जब आप देखते हैं तो उस पे एक नीचे लाइन लिखी आती है, मंगल दोष में काफी अंतर होने के कारण आप इस विवाह के लिए आगे बढ़ने से पहले प्रबुद्ध ज्योतिषी से परामर्श करें, अर्थात अच्छे ब्राह्मण से आप मिले। लेकिन आप लोग ब्राह्मण से, पंडित से मिलने का काम ही नहीं समझते। आप लोग अपने आप पंडित बन करके, अपने आप नेट पर कुंडली देख करके निर्णय ले लेते हैं और वही निर्णय आपके जीवन को नष्ट कर देता है, आपके जीवन पर भारी पड़ जाता है। मैंने देखा था, एक कुंडली मेरे पास आई थी, राजपूतों की कुंडली थी, तो उसके भाई ने जहां लड़की के लिए लड़का देखने जा रहे वहां बोल दिया मेरी बहन तो मांगलिक है, हमें मांगलिक लड़का चाहिए।
जब मांगलिक दोष हमारे सामने आया, उसकी कुंडली हमारे पास आई, हमने देखा भाई मांगलिक तो नहीं है, किसने बताया? बोले मैंने ही देखा था पंडित जी। अरे भाई तुम देख लो, मांगलिक दोष को ही तुम देख सकते हो, काट छांट को तो नहीं देख सकते कहां से हट रहा है कहां से नहीं हट रहा है। तो इन सब बातों में अगर आप देखें कि कहां से आपका मंगल दोष हट रहा है, कहां से मंगल दोष लग रहा है, तो इन सब बातों पर विचार कीजिए। तो आप ब्राह्मण मत बनिए, पंडित मत बनिए, खुद ही उनको देखिए, मैं मना नहीं करता, आप देखिए, आंकलन कीजिए, लेकिन उसका कोई अगर कमी है तो अपने आसपास कोई ब्राह्मण है, पंडित है, उनसे आप दिखाइए अवश्य। कॉलर जुड़ के उनसे बात कर लेते हैं। जी राधे राधे।
राधे राधे पंडित जी।
जी बेटा नाम बताएं अपना।
मेरा नाम शिवम है।
शिवम, डेट ऑफ बर्थ बताएं अपनी,
उन्नीस सौ अट्ठासी
महीना और तारीख बताएं बेटा।
बाईस जून और सितंबर, बाईस जून सितंबर, हाँ
22 जून, 22 जून
बाईस जून दो हज़ार उन्नीस सौ सतासी।
1987।
हाँ जी
टाइम बताइए
पंडित जी, मेरा ये समस्या है, मैं दारू दारू छोड़ना चाहता हूँ। दारू एक एक दिन पीता हूँ, एक हफ्ते पीता हूँ, फिर उसके बाद में दोबारा लत लग जाती है।
भैया। मेरे मेरी बात सुनो, पहले टाइम बताओ अपना टाइम, जन्म कब किस समय हुआ?
टाइम बारह बज बारह बज के पंद्रह मिनट पे पीएम।
12:15।
हाँ जी।
जन्म कहाँ हुआ था
जन्म राजस्थान।
बताइए? अब क्या प्रश्न है, अब बताइए प्रश्न अपना।
मेरा प्रश्न ये है पंडित जी, मैं ना दारू छोड़ना चाहता हूँ। दारू पीता हूँ तो फिर एक एक हफ्ते तक छूट जाती है, फिर उसके बाद में दोबारा उड़क लग जाती है। बहुत परेशान रहता, घर वाले भी परेशान है, मैं भी परेशान हूँ। छोड़ना चाहता हूँ, छूटती नहीं बिल्कुल भी।
छोड़ दो भैया, क्यों पीते हो फिर? पीने से कोई कुछ आनंद अधिक थोड़ी आता है। अगर अपने मन में आप संकल्प करेंगे तो छोड़ देंगे।
पंडित जी दवाई ववाई सब खा के देख लिया, सब कुछ कर लिया, छूटती नहीं है बिल्कुल भी।
देखिए अब आप मेरी बात सुनिएगा, आपकी दारू छूट जाएगी।
हाँ जी।
आपकी कुंडली का एक बार आंकलन कर लेते हैं। चंद्रमा लगन में विराजमान है बेटा, शनि चतुर्थ भाव में है, मंगल राहु षष्ठ भाव में है, बुध शुक्र गुरु नवम भाव में, सूर्य दसम भाव में और केतु आपका द्वादश भाव में बैठा हुआ है।
हाँ जी।
ये आपकी कुंडली है। कुंडली के द्वारा अगर हम देखते हैं दारू, नशा, संगति कहां से खराब हो रही है, तो ये आप पहले कुछ नहीं किया करते थे, ना पीते थे, लेकिन ये पांच साल से छह साल से आपको परेशान ज्यादा कर रही है।
हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल नहीं छूटा था पहले मैं।
पाँच छह साल से आपको इसका आदत लगी है या कुछ भी है, आप पीने लगे हो, छह साल से ही आपको ये समस्या आने लगी है, क्योंकि उसी समय राहु की महादशा आपकी कुंडली में स्टार्ट हुई है और उसी के कारण ये समस्या आपको आई है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
अब राहु में सूर्य की अंतर्दशा चल रही है तो इस समय आपको ज्यादा परेशानी उत्पन्न करनी पड़ रही है।
इसका उपाय? हाँ जी।
जी।
तो देखिए, मैं आपको बताऊंगा, आप उन कार्यों को करना निश्चित रूप से मानिएगा कि आपकी दारू तो क्या, आप कोई भी नशा क्यों नहीं करते वो भी छूट जाएगा।
हाँ जी।
सूर्य भगवान को जल देना
जी।
प्रतिदिन, सूर्य ग्रहण दोष की पूजा कराना,
हाँ जी। हाँ जी।
और एक नियम आप बना लेना अपने यहां, सुबह उठ करके माता पिता के चरण छूना,
हाँ जी। हाँ जी।
अपने गुरु गौ ब्राह्मण का सम्मान करना,
हाँ जी।
मैं गारंटी देता हूं आपकी दारू छूट जाएगी।
जी। हाँ जी।
लेकिन सूर्य ग्रहण दोष की पूजा भी आपको करानी पड़ेगी,
हाँ जी।
और ये पूजा आप अपने यहाँ कोई अच्छे वैदिक ब्राह्मण हो तो वहां करा लेना, और अगर वहां नहीं करा सकते, आपको विश्वास है हमारे संस्थान पर, तो आप हमारे संस्थान का सहयोग ले सकते हैं, क्योंकि हमारे संस्थान में सभी वैदिक ब्राह्मण हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
नियम से, संयम से, निष्ठापूर्वक कार्य किया जाता है। तो आप ये पूजा अवश्य कराएं, जिससे आपके जीवन में कोई समस्या है वो दूर होगी और नशा तो आपका बिल्कुल दूर हो जाएगा।
हाँ जी। हाँ जी।
लेकिन जो बात मैं कह रहा हूं ये आपको करनी करनी है, जब तक आप इनको नहीं करोगे आपका कार्य असफल रहेगा, ये ध्यान रखना।
हाँ जी पंडित जी, रोज करेंगे।
जी राधे राधे।
राधे।
देखिए, हम जो बात कर रहे थे, अभी अभी फोन आ गया था और ये शराब पीने वाले नशे आदमी के जो आदि होते हैं उनका फोन था। लेकिन मैं जो आपको बात कर रहा था मांगलिक दोष की, अब मैं बताता हूं बनता कैसे है मंगल दोष। हम लोग नेट पे सर्च करके देख कैसे लेते हैं, घर में हर व्यक्ति देख लेता है ये तो मांगलिक है। वो ध्यान से सुनने वाली बात है। लगन कुंडली को या चंद्र कुंडली को या आप सूर्य कुंडली से या नवमांश कुंडली से, किसी भी कुंडली से आप देखें, पहला घर, चतुर्थ घर, सप्तम घर, अष्टम घर और द्वादश घर। समझ में आया? प्रथम भाव, चतुर्थ भाव, सप्तम भाव, अष्टम भाव, द्वादश भाव, इन भावों में अगर मंगल बैठा है तो वो कुंडली मांगलिक है। ध्यान रखना, प्रथम, चतुर्थ, सप्तम, अष्टम, द्वादश, इन भावों में कहीं भी मंगल बैठा है तो वो कुंडली मांगलिक है। लेकिन आपने सिर्फ मंगल को देख करके मांगलिक बता दिया, लेकिन आपने ये नहीं देखा कि और ग्रह की क्या युति है, कहां ग्रह विराजमान है, कहां देख रहे हैं, मंगल दोष है या नहीं है, ये सुनना।
पहला, चौथा, सातवां, आठवां और बारहवां, इन घरों में मंगल है तो मांगलिक है। लेकिन इन्हीं घरों में कहीं भी शनि बैठा हो, ध्यान देना, इन्हीं घरों में कहीं भी शनि बैठा हो तो मंगल दोष खत्म हो जाता है। निर्णय सागर पंचांग के बासठ नंबर पेज पर लिखा हुआ है। jyotish सर्व संग्रह में तिरासी, एटी थ्री नंबर पेज पर लिखा हुआ है, जहां पर मांगलिक परिहार लिखा हुआ है। किसी भी पंचांग को आप यूज करते हैं, जिसको आप पढ़ते हैं, उस पंचांग में मांगलिक परिहार जहां लिखा है उसको आप पढ़िएगा, वहां सब कुछ लिखा हुआ है। अगर इन्हीं घरों में कहीं मंगल बैठा है, कहीं भी शनि बैठा है, तो मंगल दोष खत्म हो जाता है। अष्टम भाव में गुरु बैठा है तो भी मंगल दोष खत्म हो जाता है। राहु केतु सूर्य इन्हीं घरों में एक साथ बैठे हो, राहु केतु अलग होंगे लेकिन सूर्य इनके साथ बैठा है तो भी मंगल दोष खत्म हो जाता है। तो मांगलिक दोष यहां पर शांत हो जाता है, मांगलिक का परिहार हो जाता है। कॉलर जुड़ गए, उनसे बात कर लेते हैं। जी राधे राधे।
जी राधे राधे महाराज जी।
जी नाम बताएं बेटा अपना।
जी महाराज जी मेरा नाम है राज।
राज बात कर रहे हैं। राज जी भैया डेट ऑफ बर्थ बताएं अपनी।
का डेट ऑफ बर्थ है मेरा 26 नवंबर
26 नवंबर
उन्नीस सौ चौरानवे।
चौरानवे। टाइम बताएं।
समय है रात का दस बज के बारह मिनट।
जन्म कहाँ हुआ था?
जन्म मेरा महाराज जी यूपी नोएडा में हुआ था।
यूपी नोएडा।
हाँ।
प्रश्न कीजिए।
जी महाराज जी मेरी जो है तबीयत बहुत ख़राब रहती है, तीन से चार साल में बहुत दिक्कत परेशानी आती है। कभी किसी चीज़ की बीमारी, कभी किसी चीज़ की बीमारी लगना, मतलब कोई ठीक रह ही नहीं पाता हूँ तीन चार साल से।
तीन चार साल से आपकी तबीयत बहुत खराब है।
जी महाराज जी।
आपने भैया डॉक्टरों को दिखाया होगा तो क्या आपको, आपने रिपोर्ट चेक कराई होंगी, कुछ आया उसमें या नॉर्मल?
जी महाराज जी उसमें सब वो बस थोड़े दिनों के लिए मतलब ऐसे ही बोल देते हैं नॉर्मल है, मौसम की वजह से ऐसा है, कभी जुकाम, कभी बुखार, कभी खांसी, कभी कुछ, सब कुछ।
लेकिन ये लगातार है।
हाँ लगातार है तीन चार साल से।
देखिए मैं आपको बता देता हूं, मंगल चंद्रमा द्वितीय भाव में है, शुक्र राहु आपके चतुर्थ भाव में, सूर्य बुध गुरु ये आपके पंचम भाव में, शनि आपके अष्टम भाव में, केतु दसम भाव में विराजमान है। ये आपकी कुंडली है प्रभु।
देखिए, जो सबसे पहली बात बताऊं, कुंडली के माध्यम से जो हम देख पा रहे हैं उसके हिसाब से तो गुरु और बुध दोनों ही शत्रु हैं और उस अवस्था में भी बैठे हुए हैं और सूर्य के साथ बैठे हैं। यहाँ आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और यही स्वास्थ्य को खराब कर रहे हैं, पहली बात। दूसरी बेटा, आपके घर में कोई दिक्कत दिखाई दे रही है मुझे,
हम्म, अच्छा महाराज जी।
कोई ऊपरी पराई बाधा के द्वारा किया हुआ बंधन आपके घर में दिखाई दे रहा है।
महाराज जी कब से है ये?
ये लगभग सात साल से है, सात साढ़े सात आठ साल से।
जी महाराज जी ये तो है क्योंकि बीच में जो है कि तीन साल पहले जो है आ, जो आ, मतलब मृत्यु हो गई थी मेरे दादा की, तो वो भी कुछ ना कुछ मतलब बोलते रहते थे तीन साल पहले।
जी देखो, आपने तीन साल पहले की आपको मालूम है, लेकिन मैं जो देख पा रहा हूँ कुंडली के हिसाब से या योग के हिसाब से, जो हम योग देखते हैं उसके हिसाब से ये आपकी जो कुंडली के माध्यम से है तो बुध और गुरु, और ये जो बंधन है आपके घर पर किसी ऊपरी पराई बाधा का किया हुआ बंधन है, इससे कोई भी सुख शांति घर में नहीं रहती।
हाँ।
बीमार आज आप ठीक हो, कल कोई और बीमार हो जाएगा, वो ठीक है तो फिर आप हो जाएंगे या कोई और हो जाएगा, बीमारियां घर में चलती रहती हैं।
जी महाराज। जी महाराज।
तो इनका समाधान कराइए। पहले तो देखिए आप ऊपरी पराई बाधा का निवारण कराइए, उसके बाद गुरु और बुध का अर्थात त्रिकुट दोष का आप पूजन कराइए और उसके साथ फिर आपका जीवन सफल होगा और आपकी बीमारी बिल्कुल खत्म हो जाएगी।
तो महाराज जी इसे मतलब आ, कोई अभी करवा सकते हैं या कब करवाना चाहिए इसे?
देखिए, ये आपकी इच्छा है, अभी कराएंगे तो आपको लाभ ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि जब एक बात बताइए, कोई पौधा होता है, पौधे को हम कहीं से उखाड़ के कहीं भी लगा सकते हैं, पौधा लग जाएगा, लेकिन पेड़ जब बड़ा हो जाता है तो ना तो उखाड़ा जाता है और ना लगाया जाता है, काटा ही जाता है। तो यही कारण है, अभी समस्या हल्की है और बड़ी होगी, उससे बड़ी होगी तो फिर आपको और परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, शरीर का छीजन होगी, शरीर कमजोर होगा, घर में कोई ना कोई परेशानी बनी रहेगी।
अच्छा महाराज।
उससे बढ़िया है अभी आप कराएं। आप ये अपने यहाँ कोई अच्छे वैदिक ब्राह्मण हो, तांत्रिक हो तो उनसे करा सकते हैं, या फिर आप हमारे संस्थान में इसको करा सकते हैं, क्योंकि हमारे संस्थान में जी
महाराज जी घर में तो घर में तो हम करवा नहीं सकते हैं क्योंकि पत्नी जो है मेरी मानती नहीं है इन सब चीजों को। तो ये आप ही अगर
तो आप हमारे संस्थान में संकल्प दे सकते हैं। हमारे श्रेष्ठ आचार्यगण संस्थान में विराजमान है, इन्हीं नंबरों पे आप कॉल करेंगे, हमारे आचार्यगण आपके कॉल को उठाएंगे और उन्हें संकल्प देना, और पूजा के बाद सिद्ध सामग्री जब आपके घर पहुंचेगी तो उस सामग्री का आप उपाय करना, जिस हिसाब से हम पूजा कर रहे हैं उस हिसाब से आप उपाय करेंगे तो आपके जीवन में आ रही ये बाधाएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी।
जी जी महाराज जी धन्यवाद महाराज।
जी, राधे राधे।
राधे।
देखिए, व्यक्ति को बहुत सारी समस्याएं होती हैं, सभी समस्याओं का समाधान आपको मिल सकता है, लेकिन विश्वास की जरूरत है, आपको विश्वास करना है और बिना विश्वास के तो कोई कार्य नहीं होता। कहते हैं विश्वासो फलदायकम।
विश्वास ही है जो फल देने वाला है। अब हम बात कर रहे थे मंगल दोष को लेकर कि मंगल दोष के जो मंगल मांगलिक कुंडली बनती है वो मांगलिक हो जाती है। प्रथम, चतुर्थ, सप्तम, अष्टम और द्वादश भावों में मंगल होने से मांगलिक हो जाती है। लेकिन इन्हीं भावों में कहीं शनि बैठा हो तो मंगल दोष खत्म हो जाता है, गुरु अष्टम भाव में बैठा हो तो मंगल दोष खत्म हो जाता है, राहु सूर्य केतु विराजमान हो, शनि की दृष्टि पड़ती हो तो भी मंगल दोष शांत हो जाता है, अर्थात मंगल दोष का परिहार हो जाता है। कुछ दोष ऐसे भी हैं कि मेष का मंगल प्रबल होता है, कर्क का मंगल कमजोर होता है, तो जहां पर मंगल इनका आद, आदान प्रदान करते हैं, धनु का मंगल अष्टम भाव में मांगलिक दोष का परिहार करता है, खुद भी परिहार करता है। ये ध्यान रखना कि किसके द्वारा कौन सा दोष दूर होता है। तो अगर हम इसको अच्छे से, अच्छे ब्राह्मण से खुद देख लें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब कोई चीज समझ में नहीं आती हो तो उसे ब्राह्मण से परामर्श अवश्य कर लें, अच्छे ब्राह्मण से परामर्श कर लें, जिससे आपके जीवन में ये समस्याएं ना आए, ये समस्याएं दूर हों। अब आपने देख लिया आपका कोई भी सदस्य मांगलिक है, आपने नॉन मांगलिक से विवाह नहीं किया, मांगलिक से ही विवाह कर दिया, लेकिन उनकी कुंडली में मंगल दोष खत्म हो रहा है और दूसरे वाले की कुंडली में मंगल दोष प्रबल है, तो क्या वो साथ में रहेंगे? नहीं रह सकते। तलाक होगा या एक व्यक्ति संसार में रहेगा। अब उसका जिम्मेदार आप किसे मानेंगे? अगर मान लीजिए लड़ाई झगड़ा हो जाता है तो आप कहेंगे कि लड़की गलत थी वो लड़ रही थी, या लड़के का परिवार गलत था वो लड़ रहा था। लेकिन ये नहीं सोचेंगे कि हमने जो गलती की है उस गलती की सजा इनको मिल रही है। हम अगर वो गलती नहीं करते तो शायद आज ये सजा उन बच्चों को नहीं मिलती। कॉलर जुड़ गए, उनसे बात कर लेते हैं। जी राधे राधे।
जी राधे राधे पंडित जी।
जी नाम बताएं बेटा अपना।
साक्षी।
Sakshi ji, date of birth बताएं।
सात दस दो हज़ार।
सात दस दो हजार। जी बेटा टाइम बताएं अपना।
दस बज के चार मिनट।
दस चार सुबह का या रात का बेटा?
सुबह का।
जन्म कहाँ हुआ था?
यूपी में।
यूपी में किस जगह?
मथुरा में।
जी बेटा बताइए क्या जानना चाहती हैं?
पंडित जी मेरी शादी नहीं हो रही है, मुझे उस बारे में जानना था, क्यों नहीं हो रही?
जी बेटा, आपकी कुंडली खुल रही है। देखिए, मैंने आपकी कुंडली खोल ली, ध्यान से सुनिएगा। केतु द्वितीय भाव में, चंद्रमा तृतीय भाव में है, गुरु और शनि आपके शुक्र की राशि पर विराजमान है, सप्तम भाव में, राहु अष्टम भाव में, मंगल सूर्य की राशि पर दसम भाव में, सूर्य एकादश भाव में और बुध और शुक्र आपके बैठे हुए हैं द्वादश भाव में बेटा।
जी।
ये जो आपके विवाह में विलंब हो रहा है, ये बुध और शुक्र के कारण हो रहा है, क्योंकि ये दोनों ही अपनी स्थिति से थोड़े वंचित हैं। दूसरा, शनि आपके सप्तम भाव में बैठा हुआ है, शनि सप्तम भाव में भी विवाह विलंब से कराता है, लेट कराता है बेटा। तो देखिए, अगर आपको विवाह के लिए आपको विवाह करना है तो आपको नवग्रह शांति करानी पड़ेगी। और अगर आप ये कहते हैं कि नहीं, मैं तो बिना पूजा के विवाह करूंगी, कोई पूजा पाठ नहीं करा सकती, तो आपको लगभग कम से कम साढ़े चार वर्ष और रुकना पड़ेगा बेटा। साढ़े चार वर्ष के बाद आपका विवाह का योग बनेगा। सुन पा रही हो? राधे राधे। अगर आपका फोन कट के आया या कोई भी कारण है, आप नहीं सुन पा रहे हो, तो टीवी के माध्यम से आप सुन सकती हैं कि विशेषकर आपको एक काम करना है, हल्दी डाल करके स्नान करना है, पानी में नहाने वाले पानी में हल्दी डालकर स्नान करना है, आपके विवाह के योग बनेंगे। नवग्रह शांति करा लेनी है, जिससे अच्छे विवाह के योग बनेंगे, सुयोग परिवार मिलेगा। विवाह के योग बनना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन सुयोग परिवार मिलना बहुत बड़ी बात है। कल को विवाह कर दें, कोई विघ्न बाधा आ जाए तो उससे तो अच्छा है विवाह थोड़ा विलंब से हो। और बेटा, इन पूजाओं को कराने के बगैर विवाह मत करना, अन्यथा आपको कोई भी क्षति हो सकती है, किसी भी प्रकार का नुकसान हो सकता है। आपने सुना हो तो मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि आप अच्छे ब्राह्मणों का परामर्श लें और उनके साथ आप ये पूजा पाठ यज्ञ अनुष्ठान करा के अपना कार्य सफल बनाएं। राधे राधे। देखिए, व्यक्ति अपने मन में बहुत सारी सोच रखता है और सोचते सोचते वो अपने जीवन को अग्रसर कर देता है। अब मैं वही बात आपसे करने जा रहा हूं। तो मैं मांगलिक दोष के ऊपर आज बात कर रहा था, तो मैं उसी के ऊपर आता हूं वापस। आप देखिए, मांगलिक दोष जब जब हमारे कुंडली में आता है तो हमारे मन में एक चिंता हो जाती है। तो इसमें मैंने आपको बता दिया कैसे मांगलिक दोष बनता है और कैसे इसका परिहार हो जाता है। अब प्रश्न आता है कि मांगलिक का मांगलिक के साथ ही विवाह क्यों किया जाता है, मांगलिक का नॉन मांगलिक के साथ विवाह क्यों नहीं किया जाता। अगर आप ये प्रश्न कहीं और करते हैं तो कहेंगे भाई मांगलिक का मांगलिक के साथ करना है, अन्यथा मर जाएगा, छूट जाएगा, तलाक हो जाएगा, इसके लिए किया जाता है। लेकिन ये कोई सटीक उत्तर नहीं है, ये प्रश्न का जवाब नहीं है। अब जवाब आप सुनिएगा कि मांगलिक दोष जब हमारी कुंडली में है, मांगलिक योग हमारी कुंडली में है, तो सबसे पहले तो मैं बता दूं वो खराब नहीं है, अच्छा है। मांगलिक योग कभी खराब नहीं होता।
भाग्यशाली होते हैं मांगलिक बच्चे। दूसरी बात, विवाह के समय ही हमारे मन में एक फितूल होता है, हमारे मन में एक टेंशन सी हो जाती है कि मांगलिक है तो ये कैसी समस्या है। अब देखिए इससे हम क्यों डरते हैं, क्यों मांगलिक का विवाह मांगलिक से करते हैं, तो सुन लीजिए। मंगल एक पावरफुल ग्रह है। अब मंगल अगर मांगलिक कुंडली में मांगलिक योग बनाकर के बैठा है कुंडली में, मंगल हर प्रत्येक व्यक्ति की कुंडली में होता है, लेकिन प्रत्येक की कुंडली में बैठा है अपना मांगलिक दोष बना करके, मांगलिक योग बना करके, तो वो बहुत ज्यादा पावरफुल हो जाता है। और पावरफुल होने के कारण उसमें इतनी शक्ति आ जाती है, इतनी शक्ति होती है कि नॉन मांगलिक जिसकी कुंडली में मंगल दोष नहीं है, मंगल योग नहीं है, वो उसके उस वर्चस्व को सहन नहीं कर सकता, उसके तेज को सहन नहीं कर सकता। इसीलिए तलाक हो सकता है, अलग हो सकते हैं, या एक आदमी डिप्रेशन में आके मर भी सकता है। यही कारण है कि मांगलिक योग जिसकी कुंडली में है वो बहुत पावरफुल व्यक्ति होता है, अपने आप में उसके ग्रह पावरफुल होते हैं और वो नॉन मांगलिक वाले को कुछ नहीं समझता, अर्थात उसकी पावर को वो सहन नहीं कर सकता। इसीलिए मांगलिक का मांगलिक के साथ विवाह अति आवश्यक है, क्योंकि मांगलिक मांगलिक दोनों भिड़ेंगे, दोनों पावरफुल होंगे और दोनों ही अपने आप को कमांड कर लेंगे। कमांड जब होंगे दोनों के दोनों अपने आप को सफल बना लेंगे। और जब दोनों ही एक दूसरे से अलग होंगे, विपरीत होंगे, तो वो तो उधर जाएगा, वो कहेगा इधर चलो, तो झगड़ा तो बढ़ेगा, और झगड़ा बढ़ेगा तो जीवन में समस्या आएगी। तो इन बातों को विशेष ध्यान रखने वाली बात है। आगे चर्चा अवश्य बढ़ाएंगे। कॉलर जुड़ गए, उनसे बात कर लेते हैं। जी राधे राधे।
नमस्कार महाराज जी।
जी राधे राधे, नाम बताएं भैया अपना।
महाराज जी रोहित बात कर रहा था।
Rohit ji, date of birth बताएं।
महाराज जी सारी चीजें आपके पास हैं, मैं हरियाणा से बात कर रहा हूँ रोहित।
जी बताइए।
आपसे आपसे डेढ़ महीना पहले बात हुई थी और आपकी जो सामग्री आई थी वो मैंने सारी सारे टाइम के अनुसार जैसे जैसे बताया गया था सारी चीजें टाइम से की और आपके आशीर्वाद से मेरा वीजा लग चुका है महाराज।
जी। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको विदेश जाने के लिए भैया, बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। ये परमात्मा का आशीर्वाद है, भगवान का आशीर्वाद है। हम तो आप जैसे ही हैं, लेकिन परमपिता परमात्मा की कृपा आपके ऊपर हुई, इसके लिए हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं।
लेकिन महाराज जी आपके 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 जरिए हमें ये प्राप्त प्राप्त हुआ है, भगवान से आशीर्वाद मिला है, तो हम तो आपको ही बोलेंगे।
जी बिल्कुल, देखिए माध्यम तो बेटा कोई ना कोई बनता ही है, और हम आपके माध्यम बने और आपने हमें इस लायक समझा, ये बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको और बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमें बैक कॉल करके ये बताया कि आपका कार्य सफल हुआ।
जी। अब महाराज जी आपके वजह से हुआ है तो आपको बताना जरूरी है और मैं आऊँगा अपने पिताजी के साथ जरूर आऊँगा दोबारा आपसे आशीर्वाद लेने।
बिल्कुल आप आइए, संस्थान में आपका स्वागत है।
और बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं बेटा।
जी।
बहुत खुशी होती है कि जब कोई हमसे ये कहे कि हमारा कार्य हुआ है। हमें तो यहाँ तक कहता हूँ कि आप लोग बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए और अपने कार्यों पर ध्यान दीजिए, आपके कार्य अवश्य सफल होंगे। राधे राधे। देखिए, व्यक्ति मन में बहुत संशय में रहता है, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन मैं तो ये कहता हूं एक कदम तो आगे बढ़िए। एक कदम जब तक आप आगे नहीं बढ़ेंगे कैसे काम चलेगा। भगवान ने कहा है, भक्त मेरे पग धरे वहां पे धरूं मैं हाथ, सदा संग लागत फिरूं कभू ना छोड़ूं साथ। अर्थात भगवान तो कहते हैं मेरी तरफ एक कदम बढ़ाइए, तो आपका एक कदम है फोन करना, बाकी का परमात्मा के ऊपर छोड़ दीजिए। भगवान क्या करेगा, कैसे करेगा, कब करेगा, वो उसकी मर्जी है। हम और आप एक मनुष्य हैं और हम लोग सिर्फ निमित्त हैं, माध्यम हैं, करने वाला वही है। लेकिन चलते चलते समय का अभाव है, मैं आप लोगों से एक ही बात कहूंगा कि जिन लोगों का कॉल हमारे इस प्रोग्राम में नहीं लगा है वो हमारे संस्थान में कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। लेकिन एक बात अवश्य कहूंगा, जाते जाते ध्यान रखना, अपने माता पिता को कभी मत दुखाना। माता पिता की आंखों में आंसू कभी नहीं आने चाहिए। माता पिता की सेवा करना, गौ ब्राह्मण की सेवा करना, साधु संतों की सेवा करना आपका परम धर्म है। लेकिन आजकल मैं आपकी बात समझ सकता हूं कि साधु संत ब्राह्मण जो भी हैं, जैसे भी हैं, आप उनसे अवश्य कार्य कीजिए। अब मुझे दें इजाजत। राधे राधे।